हेलो गाइस, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आपके ही अपने चैनल Knowledge Factory में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि अभी जो लेटेस्ट अपडेट निकल के सामने आया है, health and medical education department की जो पोस्टें थी, चौदह सौ चौतालीस जो पोस्टें थी, उन पे कैट द्वारा जो था वो स्टे इम्पोज किया गया था, उनके जो सिलेक्शन प्रोसेस को था वो रोका गया था। तो आखिर अभी इस मतलब केस में क्या अपडेट निकल के सामने आया है, लेटेस्ट जो है वो क्या अपडेट है, तो उसके बारे में ही बात करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारे पास ऑर्डर शीट है और ये जो केस था इसका टाइटल था Hilal Ahmad Bhat versus general administration duty of J and K. तो इस केस में जो थे वो एप्लीकेंट जो एडवोकेट थे जिनके द्वारा पिटीशन डाली गई थी, उनका नाम था श्री मोहम्मद इकबाल दर। और वहीं अगर रिस्पोंडेंट की बात करें तो श्री भट्ट फयाज और साथ ही साथ श्री विक्रम दीप सिंह थे जो कि रिस्पोंडेंट थे इस केस में। तो आखिर अभी इस केस में क्या हुआ है, तो ये तीस नौ दो हज़ार बाईस का ऑर्डर है, यानी कि पिछले मंथ तीस तारीख का ये ऑर्डर है। उस दिन लास्ट टाइम इस पे जो थी वो हेयरिंग हुई थी, यानी कि प्रोसीडिंग जो थी वो कैट में चली थी। तो उस दिन आखिर क्या हुआ था, तो आइए देखते हैं। तो ऑर्डर ऑफ ट्रिब्यूनल, तो heard the learned counsel for for the parties order reserve. तो इसमें ऑर्डर शीट में जो है वो लिखा गया है कि दोनों पार्टीज़ को सुना गया, दोनों काउंसल्स को सुना गया और उसके बाद जो है वो कैट द्वारा जो है ऑर्डर को रिजर्व कर दिया गया है, यानी कि अभी फर्दर इसमें कोई भी सुनवाई नहीं होनी है। इसमें अभी किसी भी पार्टी को सुना नहीं जाएगा। जो भी आर्गूमेंट जो थे वो रखे गए हैं दोनों पार्टी की तरफ से, और ये इसका फाइनल डे था आर्गूमेंट का, और इस दिन जो था वो ऑर्डर को रिजर्व कर दिया गया था जज कैट के जज द्वारा। अभी आने वाले टाइम में जो है वो उस ऑर्डर को प्रोनाउंस करेंगे और बताएंगे कि क्या उनका जो है वर्डिक्ट है, क्या उनका जो है डिसीजन है इस केस पे। और इस बार देखने को मिल रहा है कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं जो कि स्टे जो है वो वैकेट हो जाएगा और बहुत जल्दी जो है जेकेएसएसबी द्वारा आपकी लिस्ट भी जो है आउट कर दी जा सकती है। तो आइए देखते हैं आखिर आने वाले टाइम में, क्योंकि अभी कैट में कुछ दिन के कुछ दिन के लिए हॉलीडेज़ चल रहे हैं। जैसे ही रीओपन होगा कैट तो बहुत जल्द जो है वो ये ऑर्डर प्रोनाउंस हो जाएगा, ये ऑर्डर जो है हमें देखने को मिल जाएगा। तो देखते हैं उस ऑर्डर में क्या आता है। तब तक के लिए जो है आई होप ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तब तक आप सभी को वेट करना है और देखते हैं आने वाले ऑर्डर में जो है वो क्या डिसीजन जो है कैट के द्वारा दिया जाता है। तब तक के लिए धन्यवाद, जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।